नमस्कार, आप देख रहे हैं MPTak. मैं हूं आकांक्षा ठाकुर। मध्य प्रदेश के इंदौर में कोरोना के नए स्ट्रेन ने दस्तक दे दी है। CORONA VIRUS के यूके वेरिएंट के इस स्ट्रेन के छह मरीज इंदौर में सामने आए हैं, जिसके बाद मिनी मुंबई कहे जाने वाले इंदौर में कोरोना के संक्रमण का फैलाव लगातार बढ़ रहा है। ये खतरा लगातार बढ़ते जा रहा है। यूके वेरिएंट के आने से बच्चों में संक्रमण का खतरा बढ़ रहा है और अगर बच्चों में आए नए कोविड स्ट्रेन की बात करें तो इंदौर में अब तक कुल कोविड संक्रमितों में से चार फीसदी ऐसे केसेस सामने आए हैं जिनमें 10 साल से कम उम्र के बच्चों में ये कोविड 19 का नया स्ट्रेन देखा गया है। वहीं बच्चों के वैक्सीनेशन की अगर बात करें तो बहुत सारे वैक्सीन अभी पाइपलाइन में है और जो जो डॉक्टर्स हैं और जो स्पेशलिस्ट हैं वो लगातार इस बात की उम्मीद कर रहे हैं कि बच्चों के लिए भी जल्द ही वैक्सीन की व्यवस्था सरकार के द्वारा की जाएगी। इस पूरे मामले पर डॉक्टर्स का, इंदौर के डॉक्टर्स का क्या कुछ कहना है, आप भी सुनिए।
आज, आज की जो बुलेटिन जो रात में हमने जारी की थी उसमें करीब दो हज़ार एक सौ निन्यानवे सैंपल्स टेस्ट किए गए थे, जिनमें से दो हज़ार पाँच सैंपल नेगेटिव रहे, वहीं एक सौ छाछठ सैंपल ऐसे रहे जो कि पॉजिटिव आए। तो कल की जो पॉजिटिविटी रेट है वो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट पे थी। ओवरऑल हमारे इंदौर ज़िले में मरीजों की संख्या बढ़कर साठ हज़ार आठ सौ छियासी है, जो ओवरऑल परसेंटेज हमारा अभी कोविड का जो है सेवन पॉइंट टू परसेंट पे है। वहीं हमारे यहाँ मृतकों की संख्या बढ़कर नौ सौ छत्तीस हो गई है और नौ सौ छत्तीस मरीजों की मृत्यु के साथ वन पॉइंट फाइव परसेंट हमारा डेथ रेट पे है। अभी कुल अट्ठावन हज़ार पाँच सौ संतानवे मरीज ऐसे हैं जो कोविड से ठीक होकर के अपने घरों को जा चुके हैं और यह प्रतिशत ओवरऑल कोविड मरीजों के प्रतिशत का छियानवे परसेंट बनता है। अभी एक्टिव मरीजों की जो संख्या है इंदौर ज़िले में वो तेरह सौ तिरपन मरीजों की संख्या है, जो पूरे टोटल मरीजों की संख्या का टू पॉइंट टू परसेंट है। अतः अभी कोविड की कुछ दिनों में रफ्तार तो बढ़ी है, काफ़ी ज़्यादा केसेस इंक्रीज़ हुए हैं और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूके का स्ट्रेन भी इंदौर में निकला है, जो कि काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से संक्रमित करता है लोगों को और अभी उसके फैटेलिटी रेट उतने ज़्यादा नहीं मिले हैं, लेकिन फिर भी जनता को जागरूकता दिखाते हुए सावधानी बरतनी चाहिए और सैनिटाइज़र मास्क का प्रयोग करना चाहिए।
सर बच्चों में भी बताया जा रहा है कि खतरा है, कुछ नए तरह के लक्षण आए।
बिल्कुल, अभी जैसे बच्चों के बारे में यदि हम बात करें तो बच्चों में बहुत ज़्यादा संक्रमित, चूँकि अब संक्रमण का दर इसका ज़्यादा है तो निश्चित तौर पर ये इसका संक्रमण जो है बच्चों के लिए भी पहले की तुलना में ज़्यादा हो सकता है। लेकिन अभी ओवरऑल यदि हम स्थिति देखते हैं तो लगभग चार प्रतिशत मरीज कोविड में ऐसे रहे जो दस साल की उम्र तक के बच्चे थे।
आपको बता दें कि जो शुरुआती स्टडीज सामने आई है उनके मुताबिक कोविड 19 का यूके वेरिएंट का स्ट्रेन तेजी से फैलता है और इसकी वजह से इंदौर में जो चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग है उसने लोगों को सावधान रहने की अपील की है। साथ ही सभी नियमों के पालन करने की भी बात कही है। आपको ये भी बता दें कि इंदौर में बीते दो दिनों में कोरोना से तीन लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। ऐसे में इस खतरे को देखते हुए प्रशासन और भी ज्यादा सतर्क हो गया है।
वहीं डॉक्टर्स का कहना है कि लोगों को जागरूक रहकर सावधानी बरतनी चाहिए और सैनिटाइजर के इस्तेमाल के साथ ही मास्क का उपयोग करना चाहिए और भीड़ भाड़ वाले क्षेत्रों में जाने से बचना चाहिए, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन पूरी सावधानी के साथ करना चाहिए। वहीं उन्होंने ये भी बताया कि कोविड का टीका लगवाने के बाद यानी वैक्सीनेशन के बाद जनता को ये नहीं मानना चाहिए कि हम वैक्सीनेट हो गए हैं तो तुरंत ही एंटीबॉडीज डेवलप हो जाएंगे। उन्होंने ये बताया कि वैक्सीनेशन के बाद भी कम से कम डेढ़ से दो महीने के बाद ही शरीर में एंटीबॉडीज प्रॉपरली डेवलप होती है। ऐसे में तब तक के लिए लोगों को सैनिटाइजर, मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन बहुत सख्ती के साथ करना चाहिए, क्योंकि नए वायरस के स्ट्रेन से कोरोना के फैलने का खतरा दोबारा से बढ़ रहा है। मध्य प्रदेश से जुड़ी और भी खबरों के लिए आप MPTak के फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पेज के साथ अब आप हमारे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। हम इंस्टाग्राम पर आप फॉलो कर सकते हैं। MPTak की इंस्टाग्राम आईडी है mp tak underscore official. Madhya Pradesh से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए MPTak.